तेलुगु सिनेमा ने फिर से खुद को चैलेंज करते हुए एक और बड़ी फिल्म लेकर आ रही है, देवरा पार्ट वन। इस फिल्म का ट्रेलर हाल ही में रिलीज हुआ और फैंस के बीच जबरदस्त एक्साइटमेंट है। फिल्म का बजट 300 करोड़ से भी ज्यादा है और फिल्म से उम्मीदें और भी ज्यादा हैं। अगर आप ट्रेलर देख चुके हैं तो हो सकता है कि आपने कुछ डिटेल्स को मिस कर दिया हो, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ हम आपको वो हिडन डिटेल्स बताएंगे जो शायद आपकी नजरों से छूट गए। ट्रेलर में जूनियर एनटीआर का किरदार इतना पावरफुल दिखाया गया है कि जब वो स्क्रीन पर आते हैं तो बाकी सब कुछ छोटा लगने लगता है। उनके कैरेक्टर में मास सिनेमा का फील है और वो अपने हर सीन में फुल अटेंशन खींचते हैं। इतना ही नहीं, उनकी हिंदी डबिंग भी बेहद इफेक्टफुल है, जो उन्हें एक रेडीमेड पैन इंडिया एक्टर बनाती है। ट्रेलर में दिखाया गया है कि फिल्म बाप बेटे के रिलेशनशिप पर आधारित है, लेकिन ऐसा लगता है कि इसके अंदर कोई बड़ा ट्विस्ट छिपा हुआ है। देवरा को दो पार्ट्स में इसलिए रिलीज किया जा रहा है ताकि क्लाइमैक्स में कुछ वैसा ही सरप्राइज हो जैसा हमने बाहुबली में देखा था। ये फिल्म पास्ट और प्रेजेंट के बीच घूमती हुई नजर आ सकती है, जिससे कहानी और भी दिलचस्प बन जाती है। भले ही जूनियर एनटीआर फिल्म का मेन अट्रैक्शन है, लेकिन सैफ अली खान ने भी अपने नेगेटिव रोल में जबरदस्त इंपैक्ट छोड़ा है। उनके माइंड गेम्स और डायलॉग्स ने ट्रेलर को और भी ज्यादा असरदार बना दिया। वो ट्रेलर में अंडररेटेड लेकिन इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, जो फिल्म को मास वर्सेस क्लास की एक नई ऊंचाई तक ले जाएगा। देवरा के ट्रेलर में कुछ नए कॉन्सेप्ट्स दिखाए गए हैं, खासकर वाटर स्टंट्स जो तेलुगु सिनेमा में कम ही देखने को मिलते हैं। इसके अलावा बड़े बड़े सेट्स और लार्जर देन लाइफ सीन्स से फिल्म का विजुअल स्किल जबरदस्त है। अगर आपको पायरेट्स ऑफ the Caribbean की याद आ रही है तो ये सही है। फिल्म के विजुअल्स और एक्शन हॉलीवुड से इंस्पायर्ड लग रहे हैं, लेकिन ये एक पॉजिटिव बात है। अनिरुद्ध का म्यूजिक पहली बार में हो सकता है कि आपको इतना हिट न करे, लेकिन धीरे धीरे ये आपके फेवरेट लिस्ट में आ जाएगा। खासकर ट्रेलर में जो इंटरनेशनल वाइब्स के गाने सुनाए गए हैं, वो फिल्म के थिएटर एक्सपीरियंस को और भी खास बना देंगे। दोस्तों, आप लोगों को देवरा फिल्म का ट्रेलर कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताएं।